इस देखे मैच अन होगा तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा ग्राउंड के अंदर कोई भी गाड़ी अलाउट नहीं है नहीं तो फिर मैन आफ दे सिरीज चलिए सलामी बल्ले बाजी की जोड़ी विक्टो के बीच में एक तरफ है राज तो दूसरी तरफ है नरेंद्र भार्थी नाम तो सुना होगा नरेंद्र नौड़े टार्गिट की अगर बात करें लक्ष की अगर बात करें तो लक्ष रखा गया है 61 रंस टू विन इस मुकाबले को अगर जीतना है तो 61 रंस बनाने होंगे ज़रूरी बिग फाइट मैच एक बड़ी प्रतियों की था और आज की दिन से आगाज हुआ है आप देख रहे हैं पहला मुकाबला इस वक्त गाउदेवी स्पोर्ट्स मुगर पाड़ा लका सतियाई गाउदेवी स्पोर्ट्स मुगर पाड़ा वर्सेज श्री पोश्मात्र स्पोर् की कमी नहीं जिस तरह जिस तरीके से देखा जाए पोश्मात्र स्पोर्ट्स बाइंदर पाड़ा की अगर बात करें तो तीजस जैसे खेलाडी विशाल है जैश है जीतू है बिलकुल शुशान्त है काफी बड़े-बड़े सितारे इस टीम में है उसी तरीके से अगर मुग पर बड़ा की बात करें तो भावेश नौड़ी जैसे बड़े-बड़े सितारे इनके पास भी मौझूद है हाइट में छोटे हैं लेकिन सितारे बड़े है चलिए स्टार्ट होने जा रहा है सेकेंड इनिंग की शुरुआत होने जा रही है सिक्स्टी वन रनों का टार्ग है डीप काव कॉनर रीजन में दोरन के लिए निकले है नजदी की मामला हो सकता था लेकिन बहुत ही बड़िया रनिंग विटिन दा विकेट दोनों ही किलाडियों के बीच जरूर देखने मिलती हुई और दोरन के साथ यहाँ पर नरेंद्र भारती ने अपना अकांड ओप किया है खाता जरूर ओपन किया है इस दोरन के साथ शुरुआत होती हुई टीम का स्री घनेशा इस दोरन के साथ जरूर होता हुआ अगली गेंद फिर से एक बार इस बार थोड़ी सी शॉट पीच गेंद थी लेकिन गेंद में उच्छाल काफी जादा देखने मिली और गे नेक्स्ट बॉल जैश बिल्कुल शॉट मीट आफ पर है इस बार ये करार अप रहार गेंद थी वी डीप लॉग अन बाउंडरी के पार चार रन के लिए टाइमिंग लाजवाब था बिल्कुल जैश के सर के उपर से गेंद हाई हेलो हावर यू और गुड मॉनिंग बोलती हुई चार रनों के लिए हुई है कनवर्ड बिल्कुल इस चार के साथ रनों के रन संक्या में थोड़ी सी उचाल स्कोर जा पहुचा है छे रनों पर टार्गेट की अगर बात करें लक्ष की अगर बात करें तो लक्ष रखा गया है 61 रन्स टू विन 61 रन का टार्गेट बारणन पती ओवर के अनुसार अगर बल्लेबाजी होती है तो शायद बात बनेगी फिल्डिंग की विव रचना पर अगर नज़र डाले तो पावर प्ले का ओवर है इस वक्त दो खिलाडी सर्कल के बाहर एक खिलाडी डीप लॉग उफ तो एक खिलाडी डीप लॉग ऑन पर इस तरीके से फिल्डिंग को सेट किया है इसी बीच तीजस की अगली गेंद फ्रेंट फूट पर निकल कर बिग इट लगाना चाह रहे थे गेंद और बल्ले का संपर्ग नहीं और रनों की भी च्छा मन में नज़र नहीं आती हुई गेंद शरी से जाट अकराई थी एक रन चाहते तो आसानी के साथ मुकमल कर सकते थे लेकिन स्ट्राइक अपने पास रखने का यहाँ पर निर्णा इलिया नौडी नहीं और गेंद रही डॉट के रूप में तेजस की अगर बात करें तो अब तलक के चार गेंदे कर चुके हैं दो गेंदे अभी भी आना शेश हैं दो गेंदों का सामना करने के तयार होते वे नौडी इस बात थोड़ी सी शॉटपीज गें थी गैप डूर निकाला है गेंद को भेज दिया है डीप बैकवर्ट स्क अब दो आकडों में दर्शाता हुआ जा पहुचा है दस रनों पर स्कूर बूट पर स्कूर दस रन जरूर नजर आते हुए जिसमें दो चौके जरूर जड़े हैं नौडी ने अगली गेंद लेका तयार होंगे तेजस अपने ओवर की अंतिम और आकरी गेंद बिगेट कर इस समाप्ति के बाद टीम का स्कूर यस दर्शाता हुआ इस वक्त दस रन बिना कोई विकेट को आए लका सतियाई गाउंदीवी स्पोर्ट्स मुगर पाड़ा बिग फाइट मैच आज के दिन का पहला मुकाबला काटे की टककर अब चार और आना शेश है चार औरों का खेल बचा हुआ है जीत के लिए 51 रन बनाने होंगे जरूरी गेन बाज़ की कमान पर लंबे चोड़े कत के गेन बाज हर्शद को लाए गया है लंबे रनब के साथ गेन बाज़ी करना पसंद करते हैं अब देखने वाली बात यह होगी किस अंदाज में किस तरीके से हर्शद गेन करते हैं क्योंकि उनका सामना होगा इस वक्त राज से राज क्या कमाल करेंगे आज ये देखने वाली बात होगी जरूरी क्योंकि राज की अगर बात करें तो बिल्कुल कत काटी देख सकते हैं स्लीम फिगर के ये खिलाडी जीरो फिगर के ये खिलाडी राज सामना करने के लिए सज्य होते हुए पावर प्ली नमबर टू इस वक्त अन होता हुआ अर्शत किये गेन पहली गेन पर किया है प्राहार पीन जाएगी डीप मिड्विकड बाउंडरी के बार छेरन के लिए बिल्कुल परस्नेल्टी में मत जाएए टैलेंट रेकिये परस्नेल्टी की बात ना करिये गेम देखिये टैलेंट देखिये मुझे क्यों भेजा गया है इन्होंने यह चीज को प्रूफ किया है और यह प्रूफ रहा छेरन के साथ राज ने आते ही साथ अपना अकाउंट गती पर कंट्रोल नहीं रख पाए लेक्स्ट्रम के काफी जादा बाहर कि इनको कर बैठे अर्शद और गीन रही इस वक्त वाइड के रूप में नेक्स बॉल अंदर आइस के ला है गेंद आएगी डीप लॉग ऑन बाउंडरी की तरह अच्छार रन के लिए राज कमाल कर दिया आज मिस्टर राज ताबर दो देखिए समझाने के लिए खुद कीपर दोड़ते हुए आए है और बिल्कुल राज की अगर बात करें तो वेरी गूट प्रोफोर्मेंस मिस्टर राज नाम तो सुना होगा स्कोर जा पहुचा है 21-21 रन स्कोर काट पर चलिए फिलिंग उने टीम थोड़ा फास्ट करना है प्लीज टाइम लिमिट जो दी गई है उस टाइम लिमिट के अनुसारी आपको प्रोफोर्मेंस करना है आउट प्रोफोर्म असर देखने मिलता हुआ और गेंद रही इस वक्त डॉट के रूप में डॉट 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 पर जबतलक के गेंद को फिल किया जा था जब तलक के गेंद को फिल करते एक रन के साथ स्ट्राइक को रोटेट किया स्कोर जा पहुचा है ट्वेंटी टू रन्स नेक्स्ट बॉट लिखा तयार फिर से एक बार अर्शद इस बार भी कीट करने की कोशिश गेंद हवा में है और गेंद जाएगी यस आउट अफ द पार्क ही आता हुआ खनीत शटकार छे रन पर्फेक्ट टाइमिंग पर्फेक्ट प्लेस्मेंट ताकत का थोड़ा सा कॉम्बिनेशन गेंद आउट अफ द पार्क छे रन के लिए इस छे के साथ स्कोर ने लगाई है चलांग स्कोर जा पहुचा है 28 रन उपर स्कोर बूर्ट पर स्कोर दर्शाता हुआ 28 रन विडाउट लॉस राज और नौडी की पार्टनर्शिप बिल्डप होती हुई टार्गेट बड़ा है लेकिन उससे बड़े इरादे इस वक्त दोनों ही बल्ले बाजोगे आउट अफ द ओव द ओस टम ये लाइन थोड़ी सी खराब रही अंपायर का इशारा आता हुआ वाइड बॉल अत्रिक रनों में एक रन शुमार होता हुआ और इस एक रन की मदद से स्कोर भी आगे बलता हुआ जा पहुचा है 29 रनों पर और शत्तोड़े से महेंगे साबित होते हुए इस ओवर में इस बार डाउन डगराउंड गेन गई है डीब लोंग ओफ बाउंडरी की तरफ छे रन के लिए नौड़े ओन फायर गेन बाउंडरी लाइन के बाहर बड़ा हिट बड़ा हिट इस ओवर में लगबग रन जो आए है 25 रन का ये ओवर रहा महंगाई के जमाने में महंगा ओवर 25 रन यहाँ पर बटोल लिए इस ओवर में अर्षद की अगर बात करें तो बिल्कुल अर्षद काफी महेंगे साबित हुए है अटरा गेंदों में जीट के लिए अब 26 रनों की जरूरत है टीम हडल नहीं करना है प्लीज स्टार्ट ड़ मैच मैच को आउन करें आपको जो समय सिमा दी गई है पाच ओरों के लिए वो है 25 मिनिट्स 25 मिनिट में आपको अपनी एक इनिंग की समाथी करनी होगी जरूरी समाथ ये क्रिकेट के नियम है इस नियम के अनुसार ही आप अगर प्रफॉमंस करते हैं तो ही आपको बैनिफिट मिलता है नहीं तो फिर राजबाई स्पोर्ट्स कमिटी काफी स्ट्रॉंग है कारवाई करने में भी कमी नहीं करेगी चलिए मैच फिर से एक बार ओन होता हुआ गेंदे बची है अठरा और जीत के लिए 26 रनों की जरूरत है अठरा गेंदे 26 रन अठरा 26 का ये मुकाबला किसके पक्ष में जाएगा ये मैच यहाँ से अगर श्रीपोश मात्र भाहिंदर पाड़ा टीम को मैच में वापसी करनी है तो फिर यहाँ पर अच्छी गेंद बाजी करनी होगी तेजस को पहली गेंद फ्रेंट फूर्ट पर निकल कर भीकीट करने की कोची जैश वाड़ा कैच बैतरीन कैच बिल्कुल जिस तरीके से शेर शिकार पर जपटता है उसी तरीके से जैश गेंद पर जपटते हुए नजर आए और ये बैतरीन कैच लगा सतियाई मुगरपड़ा टीम के राज आउट वे हैं और राज के बाद वैसे ही खिलाडी को भेजा गया है वाइभाओ बिल्कुल राज ने इंप्रेस किया आते ही साथ अपना अकाउंट छे के साथ खुला था अब न्यू बैटर है वाइभाओ वैभाओ ने भी बड़ा हीट लगाने की कोशिश की है गेन जाती हुई डीप बैकवर्ट स्कूर लेक रिजन में बैटरीन कैच वाइभाओ आए और वैभाओ चले गए विकेट का हुआ है पतंग चले न्यू बैटर बैक टू बैक दो गेंदों पे दो बड़े विकेट जरूर देखने मिले है अगर हैट्रिक लेते तो प्राइज मनी है वन थाउजन रूबीज मानिश्री देवनन जी भोईर साब की तरफ से ये इनामी राची है अगर कोई बल्ले बास तीन गेंदों में तीन सिक्स लगाता है तो उसके लिए भी वन थाउजन रूपीज इस मैच में प्राइज मनी रखी गई है मानिश्री देवनन जी भोहिर साब की तरफ से न्यूबैटर दिनेश दिनेश को भेजा गया है जर्सी नमबर 24 24 नमबर की जर्सी वाला ये खेलाडी और बिल्कुल दो गेंदे दो विकेट जाने के बाद अब मुगरपडा की टीम थोड़ी सी लड़कडाती भी नज़र आ रही है लेकिन अभी भी नॉन स्ट्राइक हैंड पर जो नौड़ी खड़े है ये बड़ा विकेट रहेगा अगर ये खेलाडी रुक गया ये खेलाडी अगर टिक गया तो मैच की दशा और दिशा पूरी तरीके से अपने पक्ष में करने की काबिलियत रखता है ये खेलाडी जिसका नाम है नरिंद्र भारती इसका विकेट बहुत इंपोर्डेंट होगा न्यू बैटर के रूप में आये हैं इस वक्त दिनेश अन हैट्रिक थे इस गेन को छोड़ दिया ना की छेड़ा उन्हें पता था अगर छेड़ थे तो नजदी की मामला हो सकता था इसलिए गेन को ना की छेड़ा बलके छोड़ा गेंद रही डॉट के रूप में डॉट डिलिवरी जरूर देखने मिली है फिर से एक बार अगली गेंद तेजस की वाटर डिलिवरी टपा खाने के बाद गेंद में गती के साथ साथ जो उचाल का तड़का था उससे अंग अंग भढ़गा यही का जाएगा और यहाँ पर स्कोर थमा हुआ है रुका हुआ है तेजस क्या गेंद बाजी कर रहे है ला जवाब इंप्रेस्यू गेंद बाजी अब तलक के देखने मिली है जिस तरीकी से आशा लगाई गई थी टीम की इस बार आड़े बैट से केलने की कोशिश गेंद को केला है डीप बैकवाट स्कोर लेग रीजन में सिंगल रन कंप्लीट किया एक रन से जादा कुछ नहीं एक रन से संतूस्टोना पड़ेगा पांच गेंदे अब तलक के तेजस कर चुके हैं माने श्रीव विला जी एक रन कर्च किया है इस बार फ्रेंट फूट पर निकले थे बड़ा हिट लगाने का मन बनाया था गेंद और बल्ले का संपर्ग इसलिए नहीं क्योंकि गेंद धी शाहिन थी अंपायर का हिशारा आता हुआ वाइट बॉल एक्स्ट्रा रनों में एक रन और जुडेगा र बिग इट लगाने की कोशिश काराला प्रहार गेंद बत्स पे बड़ा वाला थ्या चार गेंद डीप काउक ओनर रॉंडरी के पार छेर रनों के लिए फरार बिग इट बिग इट बिग इट मैंने पहले का कि नरेंदर भारती अगर खड़े रहे तो टीम के लिए हीरो अप्ति के बाद मैट्स का सिच्वेशन चेंज होता हुआ अब 12 गेंदे बची हैं 18 रनों की जरूरत 12-18 का ये मुकाबला कभी ऐसा लगता है कि पोश्मात्रे टीम का पल्ला भारी तो कभी ऐसा लगता है मुगर पाड़ा टीम का पल्ला भारी लेकिन ये पहला मुकाबला है इस वक्त चलता हुआ राजु अनन्तरे चशक 2023 का ये पहला मुकाबला लई भारी विलास पाडिल साहेब आपला हार्दिक स्वागत डदा मंच पर आना है उसी तरीके से जैवंत दादा आपको भी आना है वेलकम गेन बाजी का जिमा समाला है गेन बाज विशाल ने आर और पार की लड़ाई नेक्स बॉल बड़ा हीट लगाने की कोशिश गेंद और बल्ले का संपर्ग नहीं गेंद रही सुरक्षिट डॉट के रूप में डॉट डिलेवरी डॉट डिलेवरी यहां से दबाओ बन सकता है यहां से प्रेशर बन सकता है अगर इसी तरीके की गेन बाजी चली तो फिर मैज भी बन सकता है क्योंकि दोनों ही टीमों को स्रिफ मौके की तलाश है इस बार स्टेट स्टोकेन ने की कोशिश की थी गेन को लोगान रीजन में केला है नौडी रे स्ट्राइक अपने पास जरूर रखी है नौडी को पता है अगर वो खड़े रहे तो मैच आर होगा और पार होगा यह बह राइटर खिलाडी के रूप में इनकी भी पहचान इसी बीच ये गेन इस बार यह ओना हिट क्लासिकल स्टोक गेन जाती वी डी बैक से कबर वाउंडरी की तरफ चारन के लिए क्या बाद है यह स्टोक देखने लायक है यह स्टोक लाजवाब है इस तरीके के स्टोक्स देखिए बिल्कुल नट्रास ट्राइल में स्टोक को कनवर्ट किया था एक पैर हवा में था बल्ला ताकत के साथ स्विंग किया डीप एक्स्टर कवर रीजन में कोई खिलाडी मौजूद नहीं था गेन गई है चार रनों के लिए अब 9 गेंदे बची है जीट के लिए 13 र गेंद में गती के साथ साथ उच्छाल की थोड़ी सी कमी देखने मिली और गेंद रही सुरक्षित कीपर के दास्तानों में डॉट के रूप में आठ गेंदे और 13 रन आठ तेरा का ये मुकाबला आठ गेंदों में बनाने है पूरे के पूरे 13 नेक्स्ट बॉल हेलिकॉप्टर उड़ा है और ये कैच हुआ है अपने कैच नहीं आपने मैच चुड़ा है अगर ये मैच मुगर बाड़ा जीत गई तो फिर श्रीपोश्मात्र स्पोर्ट्स याने पूरे भाहिंदर बाड़ा में यही चर्चा रहीगी कि कैच क्यू छोड़ा सुबसे लेके शाम तलग मैच का सिच्वेशन साथ बारा साथ बारा किसका होगा ये साथ बारा कैच बन सकता था खिलाडी थे लोंग ओफ पर चेतन और चेतन के हाथों से ये कैच छूटा हुआ बड़ा विकेटर मिल सकता था नेक्स बॉल वाटर डिलेवरी वाटर डिलेवरी क्या बाद है मैच अभी भी बाकी है दोनों ही टीमें इस मैच में जरूर बड़त बनाने की कोशिश करेंगे अगर ये कैच बन जाता तो समझ लीजिए पूरी तरीके से मैच बन जाता चलिए अब वो कैच छूटा है लेकिन मैच में आपकी टीम अभी भी है मौजूद कॉन्फिडन्स लेवल हाय रखना होगा मैच में पकड बनाने की लिए अब अंतिम और आखरी ओवर किसके हातों में दी जाती है देखने वाली बात होगी ओहो क्या मुकाबला हुआ है छे गेंदे बारा रन छे बारा का मुकाबला अब आईस्ते आईस्ते दिलों की धड़कने तेज होती हुई अब यहाँ पर हाट बीट थोड़ी सी फास्ट होती हुई पहला मुकाबला और पहले मुकाबले में पैसा वसूल मुकाबला जो दर्शकों ने अभी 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 टीवी चालू किया होगा और त्री स्टार मुवीज पर इस मैच का जो आनन्द ले रहे होंगे उनके डेटा का रिकावर करने वाला यह मुकाबला क्या मैच है एक तरफ श्री पोश्मात्र स्पोर्ट्स तो दूसरी तरफ लका सतियाई गाउदेवी मुगर पाड़ा बिग फाइट मैच छे गिंदे जीत के लिए बारा रन लास्ट ओर लेकर आया है गेंबाद शेतन शेतन अपने बॉलिंग ट्रैक पर है सामना करेंगे नौड़ी पहली गेंद पुल पावरफुल वंडर्फुल ब्यूटिफुल एंड सक्सेस्पुल शेर रन के लिए वाटा हिट वाटा हिट नरेंद्रवार्थी नामी काफी है इस तरीकी के बल्ले बाद देंगे और शेतन से गलती हुई थी लेकिन अब गलती को रिकावर करना है अब पाँच गेंदे छेरन मैच का सिचुएशन पूरी तरीके से ओपन हो चुका है पाँच गेंदों में छेरन बनाने है और जीत कजशन बनाना है यही का जा सकता है लेकिन यहाँ से चेतन ने अगर अच्छी लाइन और अच्छी लेंद पर गेंद बाजी की तो फिर यहाँ पर कमबैक कर सकती है श्री पोश्मात्र स्पोर्ट्स भाइंदर पाड़ा की टीम पाँच गेंदे बची है छे रन की जरूरत है पाँच छे का यह मुकाबला अब देखना यह है चेतन की अगली गेंद किस प्रकार की होगी बिल्कुला थोड़ा सा ओफस्टम के बाहर रखा था गेंद को बल्ले को ताकत के साथ जरूरत स्विंग किया था और यहाँ पर देखे है रन आउट यहाँ पर आत महत्या हालो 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 चलिए मैच अभी भी आउन है क्योंके चार गेंदे बची है पाँच रन की जरूरत है बल्ले बाजी की कमान पर है नौड़ी इस खिलारी ने इंप्रेस किया है इस बार ये एक बड़ा हिट हो इस खिलारी को आप रोकते नहीं हो तो ये आपकी टीम के अगेंच बड़े हिट लगाने में शक्षम और कामियाब होंगे जरूर कॉंगरुच हलो येस कॉंगरुचिलेशन टीम लकास सतियाई गाउदेवी स्पोर्ट्स मुगरपाला एन हाडलक शी पोश्मात्र स्पोर्ट्स तो ये टीमों से मैं रिक्वेस्ट करने ग्राउन से बाहर निकलनेए ब्राउणच अवंजनके अधि रोकत दोन। ज्योंगरुचिए मैं घंड्शेक करकर ही ग्राउणच से बाहर निकलेए प्लीस man of the match one man army one man hero जिसने आज सुबा के दिन ताबर तो गेन बाजी और बल्ले बाजी का प्रदेशन किया one and only please welcome Mr. Naudi man of the match यहाँ पर दिया जाएगा तो आला है Naudi आपको man of the match का पुरसकार कलेक करने के लिए मानिश्री मानिश्री देवरन जी भुईर सेब मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आपके ही शुबातों से यह man of the match man of the match का पुरसकार जरूर जरूर दिया जाए क्या बात है तीन गेंदों में तीन सिक्स का किर्तेमान मी रचा है और एक हजार की इना मी राशी मानिश्री देवरन जी भुईर साभ के दरफ से चेतन यहाँ पर आना है प्लीज बिल्कुल आज मैनत की है तो मैनत का फल यह हरी हरी दो नोट के माध्यन से दिया जा रहा है मुगरपड़ा टीम आपको कहीं नहीं जाना है आपकी उपस्तिती यहीं पे रहना जरूरी है यह चीज धान में रखिए मुगरपड़ा टीम नोटी जाना नहीं है इसके बाद आपका ही मुकाबला है याद रखेगा चलिए कॉमेंटरी बॉक्स में भी फेर बदल होगी इसी गाउं के इसी शेत्र के एक बहतरीन आवास के मालिक उभरते कॉमेंटेटर आदेश सुनते हैं पहली इनिंग की कहानी उनकी ही सुबानी आई आदेश हमारे प्रमुक पाउने मुक्य अतिती माने श्री निलेश जी राउत वेल्कम निलेश आपका हार्दिक स्वागत है आने वाले वक्त में नगर से वक्त चशक उनके ही माध्यम से देखने मिलेगा विजे सरीता के ग्राउन पर एक बिगिस टूर्नमेंट है चलिए अधिश जॉइंट हो चुके मेरे साथ माइक्रोफोन पर सुनते हैं इस मैच की कहानी उनकी ही जुबानी अई अधिश पाँच ओर गई हो गए मुकाबला नियम के बारे में सुचित किया जा रहा है दोनों ही टीमें रूल्स के बारे में आपको इंफोमेशन दी जा रही है अगर बॉल घुम जाता है तो नया बॉल अगर बॉल फूट जाता है तो जितने रन बॉल पर काउंट होंगे विकिट है तो विकिट दिया जाएगा उसी तरीके से देखिए एक आम का जाड है स्क्वेर लेक पर अगर उस जाड पर गेंद टकरा कर आपने कैच कनवर्ट किया तो विकिट दिया जाएगा अंपायर डिसिजन विल भी फाइनल डिसिजन होगा अंपायर का जो निंडे होगा वो अंतिम और आकरी माना जाएगा साथी साथ टाइम लिमिट 25 मिनिट से 25 मिनिट का समय आपको दिया जाएगा जिसमें आपको अपनी इनिंग की समाप्ती करनी है ये नियम है इस नियम के अनुसार ही आपको प्रफोर्मेंस करना है मंकड विकेट बिलकुल नहीं है आप कोशिश भी ना करें नहीं तो आपकी मेहनत वेस्ट होगी ये चीज धान में रखेगा तो ये नियम है आप सबी टी में इस नियम का पालन करेंगी और एक बहतरीन मुकाबला आशा और उमीद है कि देखने जरूर मिलेगा आई आदेश सुनते हैं आदेश कि फर्स्ट इनिंकी कहानी इन्से ही येस आई आदेश धन्यबाद सार सर्व नियम वो अटी आँशा एवज यकंश माद्यमातून पोसला गेलेत मैधन अशा आत्मदे जो दोन पंचा है तेन्शा माद्यमातून जोड निर्णा येल येची देखिल नोन गया तोच निर्णे अंतीम मानला जाहिल कोंते ही प्रकारे थर्ड आमपरचा डिसेजन येथी दिला जाना नाई कोंते ही तिसर्या पंचांची मागनी तुमी करू शकत नाई येची देखिल नोन दोनी संगानी गेचे आउटफिल हमपरचा निर्णे तो अंतीम रहेल तसे इस विणनती करें मोगर पाड़ेती लो ओमकार आपोन इथे आईसे सन्मानी संतोची पाड़ेती लोसेब अपलेला बोलोते थ दूसर्या सामन्याला सुर्वात होत अस्तना मैतनाश आतमते एक अबाजोना टीम नरेश पोर्ट्स कासार वडवली विरुद्ध श्री शेंडोबा कालिका माता स्पोर्ट्स कासार वडवली सलाम विर जोडिया मैतनाश आतमते निलेश रावोत ये मुखे अथिती देखिला है तमशे अनि दन्शा माध्ने मातों देकोड़ी तरे एक चांगला खेल देखिल प्रेक्षा कानना जोरो पायाला बेडल अनि सलाम विर जोडिचा आरुपा मादे टीम कालिका शेंडोबा माता श्री शेंडोबा कालिका माता स्पोर्ट्स कासार वडवली संग सर्वानिय रुपेज टांडे ले अंचा कटना पारित्विक लागले निलेश रावुद यांजा दाटी है ट्रेक ज़र अपले अन्न कम्प्लेट के ले शटकार अंशी किवा चवकार अंशी तर रोक रक्कम पश्य रुपेज पारित्विक इति दिला जाएन सलाम वीर जोडी निलेश रावुद अनि अकाश अकाश असर्ट्राइक वरती पावर पेज शटक मैदान अचा आतमदे गोलन दजि मार्ग वरती तैयार संदीब भुईर पहिला शटकाची सुर्वात कशार इतिने केली जाएल इदेखिल पाना अतिशे गर्जेचे पावर पेज शटक है आनि पहिलास बोल बजुन मार्नाचा अप्रायत न अनि इते मात्र डाट अपील केली गेली आनि पांस इते मात्र समत आनि परताव लगते फलंदाज इते पायाला बेलते एक चांगला सावना वैदानाचा आतमदे जरूर पायाला बेटेल दोनी संगांचा मात्य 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 काईश चंगाने पास शटकांची इलेडते आनि दोनी संग मत्र तयार इनिशी मैदानाचा आतमदे पायाला मेलते प्रताम शत्रक्ष स्विकारले टीम उनरे स्पोर्ट्स कासार वडोली संगानी और शत्रक्षन च ताबा अथा मत्र मैदानाच ताबा गेऊन एक चांगले शत्रक्षन इते रचला गेले और पहले चंडू वर्ती जरूर अकाशला इते बात केले गुलंदाज संदीब भुईर अपले शत्रक्षन पुडशा वल नवीन फलंदाज क्रमंक तीन वर्ती रावुल्ला पाटावले गेले येनरे पाश शत्रक्षन वदे किती धाबान परेंत जानेचा प्रयतन इधे केला जाइल टीम श्री शुंडूबा कालिकामात स्पोर्ट् अधे मातुन रावुल क्रमंक तीन वर्ती शत्काची सुरुवात अप्रतीम करतास्तान संदीब भुईर पुडशा वल ओनसाइडला केलास होता ब्याट अने बॉल्सा कुटे इसंपर्ग नाय निर्धाव चंडूचा केल इधे मात्र संपले अधिशा इसरे गोलंदाज मै अनी इते मत्र इन्साइड आउड रोन केलास होता दर मैन शत्रक्षक्ता थेक अनी यह ताइना थे लागें अधिशा अने पंचांचा हात्त मत्र अकाशा मदी अनके एक फलन दाजी ते बाध होता है जल्चित शरुपत परता हुल के राहुल्ला आथा मत्र लागले से दु नवीन फुलंदाज महीदाने अतमती प्रभेश करत सतान जरूर पायाला मिलते है रोहितल जरूर इते पाठवल एकेले रोहित्स मा थेमा तुन चंगली फुलंदाशी इते पायाला प्योगै एखाधा पाटनर्शिप चे अवो शकता है और थी पाटनर्शिप इते पायाला पास शटकान चिलेड़े दाइकोटी तरी पंचावन ने ते साथ धावन परेंत जानेचा प्रेतन टीम शेंडोबा कालिका मात स्पोर्ट्स कासार वडवली संगाने कराईलावा आनि तोच प्रेतन जरूर अखश्य माध्यमातून पायालावेडला परन तो अप्फ लंदाज पैला चिंडो उरती जरूर बाजला अति शोर्व Hawk गोलंदाजी चान जारा माइदनाश आतमधे पेश करतास्ता ना संधी बोईर जा प्रमाणे गोलंदाजी कराईलावे पैलाvेडला पावर प्योर के शटका महाधि तशी गोलंदाजी मायदनाशा आतमधे करतास्ता ना एक चांगली सुर्वाद अपले संगाला दिली, जा जवाबदरी न गोलंद जी सोपवली गिली उती संदी भोयर वर्दी, आनि त्या जवाबदरी ला अथा परेंत अथीशे सुर्यक पार पाड़ातास्ताना, अवग्या तीन चेंडु मदे एकी धाव न खर्च करता, दोन म चेंडु माहत वचे हदरे दिले गेले तीम, चेंडु बा काली का मातो स्पोर्स कासार वडोली संगाला, अपले शट्का तिल्चा उथा चेंडु रोहित साडी, इदे मात्रा पुन्ना एक अथीशे सुर्यक चेंडु जी फेकी पाल, अमेलते बैट आनि बाल्सा कुटे ही संपर्कने निर्धाव चेंडु चेंडु ताके इतिमातर संपला गेले, निर्धाव चेंडु मागे धाव फॉलकाला अत्ता परेंते सुर्वाज जालेल नहीं, अत्ती शे सुर्यक गोलन दजी माईदा नशा आत्मरे, उना एक धा अफले शट्का तिल्पात्सवा चेंड जे धाव संख्या पायाल मिलते, एक धाव धाव फॉलका वरती लागली, धाव फॉलकाचा स्री गने शावग्या पाच्वे चेंडु वरती चाला अंतीम चेंडु या शट्का दिल प्रहार कर रहेचो होता, बैट अनी वाल्सामात्र कुटे ही संफर्क नैए, एक निर्धाव चेंडु इते फेकलागेला है, आनी तबल सहाच चेंडु नुचा खेल इते संपलाई, आनी धाव फलकावरती फक्त अनी फक्त लागली केली एक धाव प्रसंग जरूर पायाला मिलतुएं थोड़स अरचुन इमादे बैकफोट ला टाकल गिलें टीम श्री शुन्डवा कालिकामाता स्पोर्ट्स कासार वड़ोली संगाला अतिशे सुर्य गोलंदाजी या शटकामादे पुर्ण पने बांधुन ठेवल फलंदाजन संधी भोईडशा माध्या मातुन अने एक अतिशे तंत्रशुद्ध गोलंदाजी पायाला बेटली पहला शटक इते संपलाए धाव फलंदाजन चा सुरुपाते इते पायाल बेटले दोन फलंदाजन जरूर बाज जले दुसरो शटक दुसरो पावर प्लेशा शटक असे ल तीन शत्रक्षक ठटीयाट सर्कल चा बाहर रस्तेल अने दरमयान संधी आहे दुनी फलंदाजन ऐक संली पावर प्लेशा शटक है अन्ले श्टकम अ जरू जरूरी डूरकुशन चालो खोता पहला शटक देकल पावर प्लेशा शटक हो था परूंतु ते पावर प्लेशा शटक नच toothology साले तीमात प्रतीम उमा पाल वेटली पावर पेच्छु दुश्रो शड़क गुलंदश मार्ग वरती गुलंदश सहील ला बोलोल गेलें सहील वरती जवाबदरी दिली गेलें फर्मत्तों मात्त वची जवाबदरी असे रोहित वरती जोक्रमांक चार वरती आलें मोटे फटके गुटे दरे सतत तेने खेलडें जातील गाया ओन साइडला खेला इस हो था बैट अनी बॉल्चा संपर्ग नाई चेंडू यसरश्वीर इते पाल बेटला तीन यस्टा नुरून जात अस्ताना एस्टी रक्षकाचा आतमादे सुरक्षित निर्धाव चेंडू मैं खेलत को तीन खेला निर्धाल डिड़कर अस्ताल फिस था मीदाना ऐस्नचा आतमादे संपले निर्धाव चेंड़ो तो म Already had मात्राओ खेड़े तरी धाव फडलला घर थल्ल्प पॉलक्वर्ती पक्त्त एक एक दाव लागलले गेले आट चेंडूंंक्या शेंड़ू आणि त्या समोर केलत असान गुडितर 25 ते 55 धावान परेंथ जान्याचा प्रयत्न जरूर करायलावा आणि तो प्रयत्न करातासाना यते मात्र जेल उडाला गेलाई जरूर। दर्मयान राज पुजशकला नवता अजोनी चिंडो हतामादे अला गेला नाए अणि दर्मयान अफेकि ए परेंथ सहज रिते कंप्लेट केले जाते धावा तीन तीन धावे चमाते तीन धावफलक थोड़सा फुड़े सरकला जातो धावफलकावर ती धावा चारचा यह स्वाटकें आवशक्ता टीम ला जोरू रहें ते मोटे फटके कोड़े सतते तैने पाया ला बेटिलकें महत वाची जवाबदरे असे निलेश राववद अशा वाथी जैसला मेला आले होते और तैन्छा मादे मत उन तुन कुड़े मोटे फटके खेले जातिलकें मोटाफटका खेला एचो था बयाट आनी वाल्स पुन्ना एक दा संपर्ग ने अनकिन एक निर्धाव चुन्डु इदे खेलो दस्ताना पायाला मिलतु है दिलीश राभूत अंशा माध्य माथ उन जर पायाचे जला तर दोन चुन्डु आतापरेंट के लेग आनी स्वताचा वाइक तिक आका वोड़ा आतापरेंट उपन जलीला नहीं है स्वताचा वाइक तिक आकावन कशार तिन उपन केला जायाल एका ताम होटा फटका इदे आतापरेंट पायाला भेटिल हाद एकल प्रशन जरूर आए सहील साहिल चाप पुडचा चंडु वरति केला गेला प्लाहार चंडु आहे हवे हमादे ताखत थोड़ेशी कमी टाइमिंग वेवस दितना हुतां दर्मैन शत्रक्षक चंडु वरति जेपावल आजेल गेनेचे प्रयतन अफाट संजेचा माद्य मातुन जाले परतु तीन धावा कोणी रोको शकल नहीं दर्मैन धावा कंप्लीट के लिए गेले धावन तीन अनि तीन धावेच मातु दिने धाव फलक पुड़े सरकतस्त बैकफूटला जावन खेलाचो था पंचान सा इशारते चेंडु आहे वाईट फलन दर्चा अवा केचा पाहेर चेंडु जर तुमे पेगाल तीन मातुर तुमाला डंड जरूर वुक्ताव लागेल आणि तेच चित्रमाईदनाचे आतमादे गडला पंचान ने लगेच अलकल अनि तेमात्रो गोलन्द साहिल डंडीत केला एका धावे चे भर धाफुलक जावन फोसला आठ वरती आठ धावा धाफुलका वर लागले केले त अजुने अन्तीम चिंडु साहिल गोलन्द चे मार्क बरती पावर प्रेज शड़क अजुने सुरु अन साइटला परती आपणती गरेन ओमकार मोगरफाड़तील ओमकार अपन कोटे असाल अपनकी प्लीज जीदे आएचा है सनमानी संथुर्ष पाडिल साहिवा अपलेला बूलावतायाथ नभीन फुलंदाज मैतन अश्या आत्मादे प्रमांक पाचव परती यो जरूरु माफ करा जबर दुस्तो बैडिंग अधमातर मैधनश्य आथुमादी रुहीत कवत्वे एक सवकाते चाप बैट मुदू नलाए अने दरमें दोन शटकांचे समाप तिने अंतर धाफल का वरती धावा पायान मिलताथ बारा धावा पुडचे शटक, तिसरा शटक, सांगेक दुसरा वैक तिक दुसरा शटक गोलंदर्जी मार गवावती संधी भुईर अतिशे संदर गोलंदर्जी करत अस्ताना शटकाची सुर्वा देखेल निर्दाव चिंडु मागे केले गिलिया निलेश रावु दे चाहा मादे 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 मात्म मोटे फटकें चेववा श्रक्त आहे टीम ला इत्ये मात्र अगति मादे परवर्तन केले गेली चिंडु आहेवे मादे पकड्ला जाहिल के शत्रक शक तेनाथ केले ला गेला आने इवलो कि अड़क राग केँअ अन्याशा भेस लागल पाया मीन आन्याही किवा पिसलिए क्योगा के तो उक्वार वांने 002 चंहाने संदीब भुई रांचा मात्यमातुन पायाल मिलतें। जा प्रमाने सुर्वात केले उती पहले शटकाची तदनंतर दुसरे शटका मदे देखेल अपला तुन गोलन दाची। पहिला चिंडो निर्दाफेकला अथीशे वेगा ने तदनंतर मत्र वेगा वर्ती थोरोस कंट्रोल केला टपा अथीशे सुर्यक अतल लगेला अनि गती मदे परिवर्तन करतस्ताना पायाला भेटला अनि फनन्दद निलेशला मत्र परतावल लगेला अजुनी यश्टका तिल चार चिंडोंचा केल चिलेगे विगनेश नवी नालेला फोलन दाच इते मत्रहा चिंडो सोडुन दिले एश्टी रक्षका साथी पंचांसा इश्या रायतों चिंडो आहे वाइड अवांतर धाव अवांतर धाव निशी धाव फोलक पुडे सरक को तस्ताना पायाला मिलते तेरा परती क्रिकेट मदील अश्यूप अकडा चला मदल जातो तो अकडा अथा मत्र धाव फोलका वर्ती पायाला मिलते है पुड्सा वाल यश्टका तिल विगनेश अडी गती मदी परिवर्तन जरूर केला गिला होता दर्मान ओप साइड फलंदाजाला मत्र परता वलागेल पंसांच इशरची जरूर अमे वाट इते पानार फलंदाज रोहिच्चा खेळीचा अंत इते हो तस्ताना पायाला मिलते अणि नवीन फलंदाज मैदानाचा आत्मदे सागरला पाठाव लेकेले महत्वाचा सामना मैदानाचा आत्मदे दोनी संग पहिला विजय करेता वाट साल करता तस्ताना पहिला विजय एक उन्था भाजूने पहाला विटेल आधिकेल महत वाचा प्रश्न है आनि तोस प्रश्नाच उत्तर शोद तस्ताना दोनी संग मैधनाश्या आत्मदे अफाट प्रयत न करत तस्ताना पहाला मिलतेत सद्याधरी पाड़ जर्ड इमजेच टीम नरिश्पोर्ट्स कासर वडोली संगाचा तरन अत्ता परेंत धाफफलकाचा जरुभी चार केला तर धाफफलक अड़कला केलाई सवदा वाथी दम्दार गोलन दजी चानजार अमाइदान शा आत्मदे संधीप भोईर शा माध्यमातू उन पाअल मिलते है अथा परेंत तीन चंडुन ची फिकी किली अजोनी तीन चंडुन चा केल चील चील लेगाए इनना ले थीन चंडु मदे किती धावान परेंत रोखनेचा प्रयतन केला जाल विगनेस अटी पुड़सा वान पुड़ेवून खेला आए धर्मयान कवर्शित्र मदे शत्रक्षकाहेत इनात केला एक धाव वेगाने कमप्लेट केली आणी एका दवेवर्थी समाधन मानता सना एका धाव निशी संगाची संगीक धाव संग्या पुड़े सरकत सतना पायाले मेलते धाफळक्ष जावन पो चिंडु मत्रों सोडून दिलाए एस्टी रक्षा का करेता पंचन चैशार चिंडु आहे वाइड अवंत थाव और या अवंत धावेच अमद दिने संगाची धाव संक्या पुड़े सरकत अस्ताना जरूर पाया मिलते तीमजेच शोला वरती सोला धावा लगले गले धाव पलका वरती अजुनी दोन चिंडुन चाखेल चिलेक है सागर साथी पुड़ चापल ओन साइड ला केला गेला चिराग यह तैनात केला गेला चिरागला अने धर में आन एक धाव खुड़ी रुकोश्यक्ला नहीं एक अधवेच अमद दिने संगाची सांगेग धाव संक्या पुड़े सरकत अस्ताना पायाला मिलते सत्रा वर्दी सत्रा दावा लागले गले धाव पलकावथी विगने से स्ट्राइक ला अरते चामादे मात उन मुठा फट का पायाला बेटेल गाए मुटे फट केच अवश्यक्ता होती चेंडो आहे हवे मदे अत्तिसे सुर्यक गोलंदा जी सता गोलंदा जपावला या चेंडो वर्दी आनि अनकिन एक फलंदाज मात्र बात कीला गेला या शटकामादे संधीप भुईर चा मात दे माद अत्तिसे सुर्यक तंत्रशुद् अचुक टप्या वर्ती फिकली गेली आनि दर्मयान याज शटका मदे फक्त धावा खर्चा केला संदीप भुईड न ते मंजेच पाज आनि तबवल दोन फलन दाजाना तंबुश याश्या मदे पाठावला टोटल जर संदीप भुईड याँच विचार केला तर दोन शटका तेन्ने वैक्तिक फिकली बारा चुन्डु मैदानाच आत्मादे फिकत असाना फक्त धावा खर्चा केला सहा आनि तबवल चार फलन दाजानना मैदाना तुन बाहर पढ़ोनाचा काम आता फलन तो संदीप बाहर प्रप्वल आत्मादे प्रचाय काम अनि प्रचा केला तो सफल ता मातर प्राप्त नहीं आता मातर अवश्यक्त आहे टीम ला आनि अवश्यक्त अवश्यक्त एते पूर्ण केली जाहिल केला अजुनी बारा चुंडू उन्चा खेल चिल लेगाया धाव फलकापुरती 17 धवा आथा परेंति लागलाया गिले तेनारे बारा चुंडू मोदे कुटितरी यह थीज धवा जरी जम्माव लेगलाया पंदराचे सरासरी न तरे देखिले एक चंगला टोटल इती निर्वान क देखिल प्रशन जोरूर है प्रतिक संदी चा सून देखिल कराव लगेल फुल्टोच चिंडू जरूर इते पाले बेटला दरमयान आउटसेड लेक्स्टम पंसान साइशा रिए चुंडू आहे वाए डंडित केले गिले फुलंद अवाक के चा बाहर से चुंडू इते फ न परेंता जान्याचा प्रएथना सागर्चा माध्या मतुन केला जाइलू इधे मत्रों एक धाव अपुड़ेट केली 38 सरकल चा आत्मधे शंकर्शा माध्या मतु नत्ती चे सुर्यक्ष तरक्षन पाया लबेटला आणि दरमयान एक धाव कोणी रुकु शकलाने एक पुट्चा वाल चिराग इते मतरो बैचे एज जरूर पयाला बेटली दरमेन कुंती धाव नाई निर्धाव चिंडूचा केल संपले यूचा वाल चिंडू पीटली दरमेच केल नाई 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 निर्धाव चिंडूचा वाल नाई नाई-अग। वेगाने कम्प्रेट साहिल चमादे मतल थोड़ शिमीस फिल्ट परन तो फाइदा मात्र कितला जात नहीं है सागर जर जासी जस्तो चुंडू खेला तर नकीच एक चांगला धाव फलक इते वनुष रोक तो अनि यह खुब आतिया फलन दाजा मदे आही अनि यह ती अक्रमक केला त्रया परमाने फटका खिलनेयाचा प्रयत्न ताखत मात्र कमी पायाला बेटली अनि संजेशा माध्या मात्या मातून अत्ती शुर्यक जल्टिप लागेला है अत्ती यह तंत्र शुद्ध गुलन दाजी अच्छो टप्या वर्थी अनि अब्रेद्य शत्रक्षणाच जल देखिल पायाला मेलते नर शुद्ध सकासर वड़ोली संगर्शा माध्या मातून अची अत्ती शुर्यक कामगरी पायाला मेलते नवीन फलंदाज मैधन शा आत्मदे क्रमांक आठ वर्थी पाठो लागेला गवरंखला गवरंखला गवरंख साजर उल्ले केला तर एक अथिशे या फुर्यक फलंदाजें अंडर 19 मोदे खिल तस्ताना कितेक दा पायले तर शा माध्या मातून चांगले अक्रवन चांगले शॉर्ट शिलक्षें तैचा माध्या मातून भर्भूर वेला पायले हा सामना अथिशे महत वाचा है अपले संगला अपेक्स आहे पुर्चा वाल ऑन साइटला इते मात्रों मुटा फुटका खेला गेला है चेंड़ो हमें माधे भरपूर है अनि धर में अनव पाठ्व लेकेले पंचांचा इशरे तो इसाहा दावन साथी शटकार जा प्रमाने उल्लेक केला उता तैया उल्लेक अजन फाइदाव उतास अनि एक उटोंग शटकार फुलंदाज गवरंग चा बैट मुदून सो ताचा वाइक तेक अकांट अने मात्र इते उपन केला है शटकार अनिशी धाव फालकाला निवुनते उल्लाई 27 या अकड़या वर्तिं या प्रमाने जर फुलंदाजी जाली तर एक चांगला टार् अन्तीम शेडो असुनी शिल्लक पहला चिंडु वाई 20 या तर एक ददद धू निर्दाओ चंडु अनि पुन्ने एक धव तार आली एक दद्धाव विकेट आन्या शटकार टोटल चले 5 चिंडु 2018 छिल्लक गवरंग शेड़्ग वहती जाचा बैट मुदू नेक उतूंग शटकार पयाल वेटलें जस्तिच जस्त श्ट्राइक जर गवरान कडे राहिली तर एक चांगला टोटल सथे तरी यह निर्मान करुशक्त टीम शेंडोबा कालेका माता स्पोर्ट्स कासार पडवली संग आणि ते प्रयतन मैदन चा अत्मादे सात्य तेने कर दसार ना गवरांग चमाध्य मतुन चिरक्षा पुड़शा बॉल इधे मत्र हाच शेंडो बैटानी बॉल्चा कुटी संपर्कने ते मदे थोड़शा परिवर्थन जरूर पायाला वेटला आणि इधर में निर्धाव शेंडोचा खेल इधे मत् धाफलकावर्थी 27 धावा चार शटकान सखेल आधा परेंथ संपले एणारे साहाच शेंडो अंतीम साहाच शेंडोंचा खेल अजोनी शिल्लेक हैं एणारे साहाच शेंडो मदे किती दावान परेंथ जानेचा प्रयत नकेला जैल कोड़ी तरी ग्रावरांगला आमात्र श्ट्राइक वरती अनला जैएड़ा जैएड़ा थैंकियो सो मच तो दोस्तो आप सुन रहे थे आदेश को वरतेश आमात्र शानेफ दोस्तों दोस्तों नचेफ़ा जैएड़ा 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 चलिए सलामी बल्ले बाजी की जोड़ी विक्टो के बीच इस वक्त प्रवीश करती हुई एक तरफ की कमान समा लेंगे मौनिश तो दूसरी तरफ राच उपने बैटर्स विक्टो के बीच प्रवेश करते हुए गेन बाजी का जिम्मा समाला है गेन बाज राहुल गेन बाजी की कमान पर तो बिल्कुल स्कोर 37 रंस टू विन इस माच को अगर जीतना है तो 37 रंस बनाने होंगे जरूरी उपने बैटर्स मौनिश एक विस्पोटक बल्लेबाज के रूप में जाने और पहचाने जाते हैं ताबड तो बल्लेबाजी के लिए मशूर ये खिलारी उनका साथ देते हुए औरिंच कैप में राज और गेन बाजी का जिम्मा समाला है राहुल ने टार्गेट छोटा है लेकिन गेन बाजी की अगर बात करें तो बिलकुल शेंडोबा कालिकामाता कालिका माता शेंडोबा स्पोर्ट्स कासरवडवली ये टीम की गेनबाजी की लाइनप बहुत ही बढ़िया है शांदार गेनबाज इनके पास मौजूद है लेकिन नरीश स्पोर्ट्स की प्रशंचा करनी होगी काफी लंबा बैटिंग लाइनप था कालिका शेंडोबा स्पोर्ट्स के पास लेकिन अपनी गेनबाजी के दमखंपर जवाब गेनबाजी करते हुए कम रनों पर ही सिमिट कर दिया है अगली गेन लेकर तयार होंगे राहूल इसी बीच ये गेन वेरी फर्स बॉल भी गेत करने की कोशिच गेन को के रहा है डीप काउ कॉर्नर बाउंडरी की तरफ चार रन के लिए इस चार के साथ मोरीश ने अपना अकाउंड अपना खाता जरूर खुला है टार्गेट की अगर बात करें तो 37 रनों का टार्गेट का पीचा करती हुई इस वक्त टीम नजर आ रही है नेक्स बॉल बीगेट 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 करने की कोशिश गेन हवा में है किलाडी गेन के नीचे आकाश और इस कैच को लपक कर अपनी शांदार फिलिंग का प्रदेशन किया आकाश ने और विकेट का पतंग हुआ है मोनिश की इनिंग की हुई ये समाती पहला जटका लगता हुआ चार रनों पर चार रन बनाकर पविलिंग की रा इस वक्त लोटे हुए मोनिश मोनिश की अगर बात के रहे तो नोडाउट शांदार बल्ले बाजी के लिए जाने और पहचाने जाते हैं लेकिन इस वक्त चार रन बनाकर पविलिंग की रा लोटे हुए उनकी कमी पूरी करने के लिए बल्ले बाजी की कमान पर इस वक्त परफेक्ट और राउंडर कर रोल प्ले करने वाले खेलाडी नजर आते हुए मिस्टर साहेल पहली सफलता जरूर मिली है इस वक्त गेन बाज राहुल को साहील आए हैं बल्ले बाजी की कमान पर आते ही साथ अपने इदारते दर्शाय गेन को लॉफ्ट किया था गेन आती हुए लोग ओफ बाउंडरी की तरफ दो रोनों के लिए निकले हैं बहतरीन काफी बहतरीन कॉम्मिनेशन दुनों ही किलाडियों के बीच इस वक्त नजर आता हुआ बैक फूट पर जाकर पंच करने की कोशीच गेन को केला है जरूर सिंगल रन मिलेगा एक रन से जादा कुछ नहीं बिल्कुल राज की अगर बात करें तो इस वक्त मौका मिला है राज को अपना अकाउंट अपना खाता जरूर खुलना है राहुल की अगली की इंदर का सामना करने के लिए तयार होते हुए इस बार राज बिग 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 हिट छे रन जूसी फुल टॉस गें थी बल्ले को स्विंग किया ताकत और नजाकत के साथ गें डीप मिडविकेट बाउंडरी के पार यहाता हुआ दर्जेदार खंखनीत शटकार छे रन इसे के साथ स्कोर जा पहुचा है तीरा रनों पर दर्शात हुआ फिर से एक बार राहुल का सामना करने के लिए सज्जे होते हुए राज पटकी वी गें थी कट करने का प्रयास किया पॉइंट रीजन पे स्टुक को किला तस दूर एक रन से जादा कुछ नहीं इस सिंगल के साथ पहली ओवर की हुई है समाप्ती पहली ओवर की समाप्ती के बाद स्कोर बोट पर स्कोर दर्शाता हुआ चाउदा रन एक विकेट के नुकसान के बाद भलेसे एक विकेट गया हो लेकिन यहाँ पर सही तरीके से कमान समाली बलेबास राजने अपना खाटा छे रनों के साथ खुला और उसके बाद एक रन लेकर स्ट्राइक को रोटेट किया अच्छी गेन का समान किया और घराब गेन का यहाँ पर बरपूर समाचार लिया इस चार और छे के साथ पहले मोनिश ने चौका जड़ा फिर सिक्स आया फिर सिंगल फिर डबल फिर सिंगल कहानी राहुल की ओवर की कुछ इस प्रकार की रही पहली ओवर में 14 रन एक विकेट के नुकसान के बाद जीत के लिए 37 रनों का लक्ष रखा गया है अगली गेन लेकर तयार इस बार स्विंग किया है बैक को ताकत के साथ है लेकिन एक रन से जादा कुछ नहीं मिलेगा तुकि आपने जो स्टोक कनवर्ट किया है वो डिकलेर जोन की तरफ राज की अगर बात करें तो वो काफी अच्छे फॉम में है अच्छे तरीकी की बल्ले बाजी ही करने के लिए मशूर है नरेशय स्पोर्ट्स टीम के कप्तान है टीम के सेना पती है और बिलकुल इनकी टीम इनके मार्क दर्शन में बड़ी-बड़ी प्रतियों गिता में प्रफोर्मंस करती है और अच्छा प्रदर्शन इनकी टीम का ज़रूर रहता है एफट बहुत बढ़िया है दोनोंगी टीमों के पास लेकिन यहाँ पर अब तलक के जो दबदबा है वो जरूर जरूर नरेशा स्पूर्ट्स का देखने मिलता हुआ गेन बाज़ की कमान पर आएं है विगनेश विगनेश की अगली गेंद पटकी वी गेंद थी ताकत के साथ स्विंग किया है एक रन जरूर कम्प्लीट किया है वहाँ पर जाड का आशिरवाद जरूर मिलता हुआ विगनेश को नहीं तो फिर गेन पर महर लग चुकी थी बिल्कुल ग्राउंड के अंदर मैं तो कहूंँगा वो बार्वा कि लाडी है और सब के लिए फिल्डिंग करेंगा वो है बार्वा कि लड़ी स्कोर जा पहुचा है 17 रनों पर 20 रनों की और जरूरत है इस माच को जीत में तबदील करने के लिए विगनेश की अगली गेन का स्फिर से एक बाद सामना करने के लिए सज्जे होते हुए तीस तर्रार गेन थी गती पर कंट्रोल नहीं रख पाए लेक्स्टम के काफी जाता को किया था और अमपायर का इशारा आता हुआ इस वक्त वाइट बॉल विगनेश की अगर बात करें तो नोडाउट एक बहत्रीन गेन बाजों की सूची में शुमार होने वाला ये गेन बाज विगनेश अब तलक के शांती पूर्वक का गेन बाजी ही इनकी देखने मिरी है हर गेन पर कुछ रण आये हैं जरूर इस बार टाइमिंग नहीं कर पाये थे स्क्वेर लेक पर खेला गया स्टोक सिंगल रण मिलेगा एक रण से जाधा कुछ नहीं सिंगल डबल से रणो की रण संख्या तक के याने टार्गिट तक के पहुचने की कोशिश इस वक्त जरूर जारी है स्कोर जाप पहुचा है 19 रणो पर स्कोर दर्शाता हुआ 19 रण नेक्स्ट बॉल बड़ा हीट लगाने की जरूर कोशिश की थी कारपेट के सारे केला गया स्टोक एक रण कम्प्लीट किया है दूसरे रण का डिमांट है त्रो बहुत ही बढ़िया है लेकिन उससे भी बढ़िया रही रर्निंग बिटिन दे विकेट शांदार रर्निंग बिटिन दे विके उसी तरीके का द्रिश इस वक्त जरूर देखने मिला, विगनिश की अगली गेंद, इस बार अपर कट करना चाह रहे थे, बैक फुट पर जाकर पावर जनरेट करकर स्टोक को कनवर्ड करने की कोशिश की, लेकिन गेंद रही इस वक्त डॉट के रूप में, शॉट पीच गे स्पोर्ट्स टीम की तरव से पहली डॉट डिलिवरी, उनके गेंद बाजो पर अब तलक के वार हुआ है, पलट वार करने की कोशिश, फिर से एक बार करते हुए, साहिल निकल पड़े हैं, दूसरे रन के लिए, और रनिंग बिटन द विकेट फिर से एक बार ला जवाब, ऐसा लग रहा है कि हम डिस्कावरी चनल ओन करके बैठे हैं, और जिस तरीके से डिस्कावरी पर आप देखते हैं, जंगल में हिरन दौरती भी नजर आती है, उसी तरीके से ये दोनों ही किलाडी दौरती भी नजर आए, इस दोरन के साथ स्कोर जा पहुचा है, 23, 23 रनों पर एक विकेट के नुकसान के बाद, 18 गेंदे बची हैं और जीत के लिए 14 रनों की जरुद, 18 गेंदों में 14 रनों की दरकार, गेंबाज की कमान पर फिर से एक बार लाया गया है, गेंबाज राहुल को, अपने स्पैल का दूसरा ओवर लेकर आए हैं, टीम के लिए वेक् पीसरे ओवर की जिम्मेदारी कप्तान ने इनके कांदों पर दी है, अब देखना ये है कि कितने कारगर साबित होते हैं, क्योंकि गेंदे जादा है और रन कम हैं, 18 गेंदों में 14 रन की जरुद, इसी बीच ये गेंद, on the rise केला था, one bounce out of the park, सागर पाटिल के मस्तक पर दस इसे रुकाने की कोशिश करते हैं, तो शायद बात बन सकती थी, लेकिन one bounce, out of the park, अब जीट के लिए 10 रनों की दरकार, क्या ये 10 रन बड़े स्टोक से राज बनाएंगे, या फिर कुछ और द्रिश होगा, बीगिट, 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 देर ग्राउन पार, राज के बल्ले से, खनकनीत, डंदनीत, शटकार, चेरन, वोड़ा हिट, राज, अपने बल्ले बाजी का जल्वा विखेरते हुए आज, मिस्टर राज, गिंदे बची हैं, लगबक 16 और 4 रन की जरूरत, क्या बड़े हिट के साथ मैच की होगी समाप्ती, चलिए, पैक अप और यहाँ पर जीत लिया है, नरेश स्पोर्ट्स ने, ये मुकाबला महज, दो ओवर तीन गेंदों में, वेल ड़न, नरेश स्पोर्ट्स, और टीम मेंबर्स, एंड हाड लक, काली का माता, शेंडुबा स्पोर्ट्स हाड लक, मैं आफ लमाच गोस तो प्लीज वेलकमिस्टर, संदीप भूर, ये सट्रीपल, स्टीजे का बड़ा वाला हैस,